हेलो बेटों, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो बेटा हम लोग आज बात करेंगे क्लास टेंथ के मैथमेटिक्स में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो अक्सर बेटा छोटे क्लासेस से ये चलते हुए आता है ये, जिसका नाम है MENSURATION। अब MENSURATION में बेटा होता क्या है, तो उसमें हम मेजरमेंट करते हैं, एरिया निकालते हैं, वॉल्यूम निकालते हैं, सरफेस निकालते हैं, पेरीमीटर निकालते हैं। तो ये सारी चीज़ों को हम लोग किसी भी स्पेसिफिक पार्ट के ये सब वैल्यूज़ को ऑब्टेन करते हैं, तो इसी को बेटा हम लोग MENSURATION कहते हैं। तो MENSURATION का शब्द का मतलब बेटा जिसमें हम किसी भी चीज़ को नापते जोखते हैं, मतलब कि जैसे कि हम मापन करते हैं, मेजरमेंट करते हैं बेटा, उसी क्या उसी से निकला है आपका MENSURATION, ठीक है। अब MENSURATION के अंदर क्लास टेन में बेटा टोटल इस MENSURATION को तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है, यानी कि टोटल हमारे सामने इसके तीन एपिसोड्स निकल के आएंगे, जिसमें से पहला एपिसोड है आपका perimeter and area of plane figure, दूसरा है area of circle sector and segment, और तीसरा है volume and surface area of solid. तो इसके अंदर पढ़ेंगे बेटा जो भी ये triangle, square, rectangle, parallelogram, rhombus, trapezium, इन सब के पेरीमीटर और, और क्या बेटा, और इनके एरियाज कैसे निकालते हैं, ये सारी चीज़ें हम लोग इसमें देखेंगे आज के इस एपिसोड में, ठीक है बेटा। उसके बाद हम लोग सेकेंड एपिसोड में देखेंगे कि area of circle, sector and segment, यानी कि जो सर्कल होता है उसकी एरिया, सरकमफ्रेंस और भी अलग-अलग तरह के जिस तरीके से हम एरिया को ऑब्टेन कर सकते हैं, चाहे एक चौथाई हो चाहे पूरा का पूरा सर्कल हो, तो ये सब फॉर्मूले बेटा हम लोग इस एरिया ऑफ सर्कल में पढ़ेंगे, इसलिए इसको सेपरेट रखा हुआ है। और जो तीसरा बेटा रहेगा हम लोग का एपिसोड, उसके अंदर हम लोग थ्री डी फिगर के बारे में जानेंगे। थ्री डी समझते हैं ना बेटा, थ्री डायमेंशनल, जिसकी लेंथ भी हो, ब्रेथ भी हो और हाइट भी हो। इस तरह के ऑब्जेक्ट के बारे में जब हम जानेंगे, जिसका हम लोग वॉल्यूम, सरफेस एरिया और भी कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों के बारे में जानकारी किया जाएगा, वो है बेटा हमारा एपिसोड थ्री, ठीक है। और आपके किताब में चैप्टर थ्री कह सकते हैं, मतलब कि एकदम स्पेसिफिक नाम नहीं है चैप्टर थ्री, मतलब हम लोग के वीडियो के हिसाब से ये चैप्टर नंबर थ्री बनेगा, ठीक है बेटा। चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग, आइए। तो सबसे पहले बात करेंगे perimeter and area of a plane figure की। तो आज इस एपिसोड में बेटा बात करेंगे पेरीमीटर क्या होता है। तो पेरीमीटर मतलब होता है बेटा बाउंड्री। चलो आपसे कोई पूछ दे जनरली कि बताइए पेरीमीटर क्या होता है, तो आप क्या बताएंगे, सर पेरीमीटर होता है जब भी हम किसी भी सरफेस की बाउंड्री की बात करें। बाउंड्री की बात कहने का सीन क्या है बेटा, तो मान के चलो कि ये डस्टर है, ठीक है, डस्टर है ये। अब हमको इस डस्टर का पेरीमीटर निकालना है, तो पेरीमीटर कैसे निकालना, डस्टर का तो आप कहोगे सर थ्री डायमेंशन है, लेंथ भी है, ब्रेथ भी है, हाइट है, लेकिन हम उसकी बात नहीं करेंगे, ठीक है बेटा। हम केवल ऊपर वाले सरफेस की बात कर रहे हैं बस, जिसका शेप कैसा है, जिसका शेप आपको रेक्टेंगुलर दिख रहा है ना ये। अब इसमें क्या है बेटा, इसमें देखिए यहाँ से ऐसे ये ये और घूम के फिर वापस आ गए, यानी ये हमने इसकी बाउंड्री क्लियर कर ली, और इसी को कहते हैं बेटा हम लोग पेरीमीटर। तो पेरीमीटर की बात करें अगर हम लोग कि पेरीमीटर किसको कहते हैं, तो पेरीमीटर मतलब होता है बेटा, इसको कहते हैं शॉर्ट टर्म में बाउंड्री। क्या कहते हैं इसको, बाउंड्री कहते हैं। जो भी आपने बॉर्डर खींच रखा है, जो भी उस स्पेस का, जो भी उस शेप का बाउंड्री है, उसी को हम कहते हैं पेरीमीटर उस शेप के लिए, ठीक है बेटा। अब अलग अलग शेप्स के लिए अलग अलग पेरीमीटर हो सकते हैं, सबका पेरीमीटर सेम नहीं होता है। और जनरली पेरीमीटर निकालते हैं सबके साइड्स के लेंथ को क्या करते हैं बेटा, सम कर देते हैं और ये बात हो जाती है फिनिश, ठीक है। तो साइड्स के लेंथ को जो ही सम करेंगे तो ही आपको क्या मिलेगा, पेरीमीटर मिल जाएगा, और पेरीमीटर को ही कहते हैं बेटा हम लोग बाउंड्री, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं बेटा एरिया। अब एरिया क्या है, तो एरिया ये है कि इस पेरीमीटर के अंदर, ठीक है बेटा, इस पेरीमीटर के अंदर जितना भी जगह कवर हुआ है, मतलब जितना भी जगह घेरा गया है इस पेरीमीटर के द्वारा, अंदर में, अंदर में, बाहर में नहीं बेटा, अंदर में जितना भी जगह घेरा गया है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम कहते हैं एरिया, ठीक है। दो बातें आई यहाँ पे, एक बोलेंगे हम पेरीमीटर और दूसरा बोलेंगे एरिया। तो पेरीमीटर क्या है, जो उसका आउटर पोर्शन है, जो बाहरी बाहरी वाला पोर्शन है उसको पेरीमीटर बोलते हैं, और जो इंटरनल पोर्शन है उसको हम बोलते हैं बेटा एरिया। तो दो बातें क्लियर हुई। तो ये है सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसे हम जानना बहुत आवश्यक था कि पेरीमीटर और एरिया होता क्या है, ठीक है। तो आइए हम लोग अब कुछ स्पेसिफिक एग्जाम्पल ले लेते हैं बेटा। जैसे मान चलिए आपके अगर सराउंडिंग में पार्क है आपके लोकेलिटी में, तो आप जाएंगे तो पार्क के अगर बाहर के चक्कर, पार्क के बाहर के चक्कर नहीं बेटा, पार्क की जो दीवारें होती हैं, दीवारें वो क्या है पार्क के लिए, पार्क के लिए वो बॉर्डर है, बाउंड्री है, यही ना होगी। पार्क की जो दीवार होगी वही उसकी बाउंड्री होगी, वही इसका बॉर्डर होगा, ठीक है। तो हम उसको कहेंगे कि जो उसका दीवार है वही क्या है, वही है पेरीमीटर, ठीक है। उसको इसको हिंदी में कहते हैं बेटा परिमाप कहते हैं, ठीक है, पेरीमीटर कहते हैं। अब नेक्स्ट बात है इसका एरिया। तो उस दीवार के द्वारा जितना भी अंदर जगह घेरा गया है बेटा, जैसे दीवार को हमने बना दिया तो अब दीवार के अंदर जितना भी जगह आ गया उस सारे के सारे जगह को क्या कहेंगे बेटा हम लोग, उस सारे के सारे जगह को कहेंगे हम लोग area. Area covered by the wall, यानी वॉल के द्वारा जितना भी एरिया कवर्ड हुआ है उसी को कहेंगे हम लोग एरिया। वही बात है बेटा, ठीक है, जितना भी जगह कवर्ड हुआ है उसी को एरिया कहते हैं हम लोग। क्लियर। नेक्स्ट है हम लोग अब स्टार्ट करेंगे बेटा ट्रायंगल, आपका फिर स्क्वायर, रेक्टेंगल, parallelogram, rhombus और trapezium, इन सब की बेटा बारी बारी से फॉर्मूले के ऊपर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेटा ट्रायंगल की। तो ट्रायंगल के बहुत सारे फॉर्मूले हम लोग बना सकते हैं। क्या है ट्रायंगल के फॉर्मूले? तो सबसे पहले बेटा ट्रायंगल जो होता है ना वो केवल एक तरह का नहीं होता है, ट्रायंगल कई सारे तरह के होते हैं, ठीक है, तीन तरह के होते हैं। वैसे तीन भी नहीं होते बेटा। ट्रायंगल को अगर हम लोग थोड़ा सा अगर आपके सामने एक्सप्लेन करूँ मैं, तो अगर ये ट्रायंगल है तो ट्रायंगल को बेटा दो पार्ट पे, दो बेसिस पे इसको क्लासीफाई करते हैं। एक है उसके साइड के बेसिस पे और दूसरा है बेटा उसके एंगल के बेसिस पे, ठीक है। साइड के बेसिस पे बेटा इसके तीन पार्ट होते हैं, ठीक है, और एंगल के बेसिस पे भी इसके थ्री पार्ट होते हैं। अब साइड के बेसिस पे इस ट्रायंगल कितने पार्ट होंगे, तो ये हो जाएगा बेटा आपका पहला हो जाएगा इक्विलेटरल, दूसरा हो जाएगा आइसोस्केलस और तीसरा हो जाएगा बेटा स्केलन, ठीक है। और एंगल के हिसाब से बेटा हो जाएगा acute angled, acute angled, obtuse angled और ये हो जाएगा बेटा राइट एंगल, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पे ट्रायंगल इतना भी आसान नहीं है बेटा, ठीक है, <laughs> लेकिन हार्ड भी नहीं है, हम लोग इसको समझा जाएगा तो मज़ा आ जाएगा। तो सबसे पहले कोई भी थ्री थ्री साइडेड फिगर हो, थ्री साइडेड में जिसमें थ्री साइडेड में बस एक ही फिगर होता है बेटा, उसका नाम है ट्रायंगल, ठीक है। तो थ्री साइडेड फिगर ट्रायंगल के अंदर अंदर को हम लोग ट्रायंगल को दो पार्ट पे हम लोग क्लासीफाई कर सकते हैं। कौन कौन सा? एक साइड के बेसिस पे, एक एंगल के बेसिस पे, ठीक है। अब साइड के बेसिस पे तीन तरह के ट्रायंगल होते हैं और एंगल के बेसिस पे तीन तरह के ट्रायंगल होते हैं। तो सबसे पहले इनके बारे में जानेंगे, फिर इनके बारे में जानेंगे बेटा, उसके बाद हम लोग इनके एरिया के बारे में भी जानेंगे। चलिए, तो अगर हम लोग बात करें तो इक्विलेटरल में क्या होता है बेटा? इक्विलेटरल ट्रायंगल एक ऐसा ट्रायंगल होता है जिसके तीनों साइड क्या होती हैं बेटा? इक्वल होते हैं, माने ऑल साइड्स इक्वल। तो अगर ये साइड ए है तो ये भी साइड ए होगी और ये भी साइड क्या बेटा? ए होगी, तो इसको कहते हैं हम लोग इक्विलेटरल ट्रायंगल। दूसरा होता है बेटा आइसोस्केलस। आइसोस्केलस में क्या है? आइसोस्केलस में बेटा दो साइड इक्वल होती है, यानी अगर ये ए है और ये ए है और ये हो जाएगा बेटा बी। तो आइसोस्केलस देखिए बेटा, इक्विलेटरल में तीन साइड इक्वल होती है, आइसोस्केलस में दो साइड इक्वल होती है। तो सोचो स्केलन में कितने साइड इक्वल होंगी? एक भी साइड इक्वल नहीं होती बेटा, ठीक है। स्केलन वाले केस में एक भी साइड क्या होती है? इक्वल नहीं होती है, ठीक है। एक भी साइड इसका इक्वल नहीं होता है, एक होता है बेटा ए, एक हो जाएगा बी, एक हो जाएगा सी। तो ये तीन तरह की बातें हो गई, कौन कौन सी? इक्विलेटरल, आइसोस्केलस, स्केलन। अब इसके अंदर एक बात जानो बेटा ना कि ट्रायंगल के इंटरनल एंगल का सम क्या होता है, मतलब इस वाले एंगल, इस वाले एंगल और इस वाले एंगल का जो सम होता है बेटा वो होता है आपका 180 डिग्री, ठीक है, 180 डिग्री। अब जैसा कि इसको थ्री इक्वल पार्ट में डिवाइड किए हम लोग, तो इसका हर एंगल कितने का हो जाएगा? इसका हर एक एंगल हो जाएगा आपका 60 डिग्री का, ठीक है, कितने हो जाएगा? 60 डिग्री का। इसलिए इसको इक्विलेटरल एंगल भी, इक्विलेटरल एंगल ट्रायंगल भी हम लोग कभी-कभी कह सकते हैं, ठीक है। अब इसमें बेटा दो साइड इसके इक्वल हैं, तो इसके ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या होंगे बेटा? इक्वल होंगे। ये वाला एंगल ऊपर वाला सामने है, बी के, बी साइड के सामने वाला जो एंगल है वो इक्वल कभी नहीं हो सकता। तो ये बात हमेशा याद रखेंगे बेटा, जो साइड सेम होते हैं ना उसके सामने वाला एंगल क्या होता है? इक्वल होता है। जैसे मान लो हम ए साइड की बात करें तो ये वाला एंगल होगा, इस वाले साइड की बात करें तो ये वाला एंगल होगा, ठीक है। अब बी की बात करें तो ये ऊपर वाला एंगल हमको देखने को मिलेगा और इसी के ऊपर हम चर्चा कर सकते हैं। ऐसा नहीं।
कि हमारे सामने बी है और हम किसी और की चर्चा करने लगे, नहीं, वैसा नहीं कर सकते, ठीक है। जो स्पेसिफिक बात है हम लोग उसी पे चर्चा करते हैं। तो ये था बेटा आपके साइड के बेसिस पे। एंगल के बेसिस पे एक्यूट एंगल, एक्यूट एंगल का मतलब बेटा जिसका एंगल लेस देन 90 हो, तो लेस देन 90 हो बेटा, तो ये वाला एंगल बन जाता है आपका लेस देन 90 वाला केस में, ठीक है। लेस देन बेटा आपके ये, ये लेस देन 90 है यहाँ पे, ये थीटा क्या लेस देन 90 है। ऑब्ट्यूस एंगल क्या बनता है बेटा, ग्रेटर देन 90 डिग्री, ठीक है। तो ये हो जाता है बेटा आपका ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है, ये वाला हो जाएगा ऑब्ट्यूस एंगल। और राइट एंगल जानते हैं बेटा, एक एंगल कितना होता है, 90 डिग्री का होता है, यानी ये वाला एंगल। तो हमारे सामने बेटा तीन तरह के <clears throat> एंगल वाले ट्रायंगल भी हमने मेंशन कर दिए हैं आपके सामने, ज़्यादा कुछ बहुत इश्यूज नहीं है बेटा। ये थे पूरा, पूरा डिटेलोनॉमिक कह सकते हैं पूरे ट्रायंगल के खानदान के बारे में, मतलब उस खानदान में जितने भी लोग हैं सबके बारे में उन्होंने डिटेल में चर्चा कर ली है बेटा, ठीक है। अब हम लोग इसके बारे में जानेंगे, इसके एरियाज कैसे निकालेंगे, एरिया कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले पेरीमीटर बता देता हूँ बेटा, पेरीमीटर कैसे निकालेंगे। तो पेरीमीटर निकालने का तरीका होता है ना, side one plus side two plus side three बेटा, तीनों साइड को सम कर देते हैं हम लोग पेरीमीटर निकालने के लिए। यही इंपॉर्टेंट है, जब भी हमको पेरीमीटर निकालना होता है तो हम किसी भी ट्रायंगल का तीनों साइड क्या करते हैं, सिंपल सम कर देते हैं, हमको पेरीमीटर निकल जाता है। अब एरिया निकालना हुआ तो क्या, तो एरिया निकालने के लिए फॉर्मूला है बेटा कि <clears throat> एरिया निकालने का फॉर्मूला है area is equal to one by two into base into height, ये फॉर्मूला है बेटा। और एक और फॉर्मूला है हिरोन्स का फॉर्मूला है, ठीक है। तो उसमें है बेटा S is equal to A plus B plus C by two, तो delta is equal to root under S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। जहाँ तक है बेटा कि ये वाला जो फॉर्मूला है ना, ये वाला आपने क्लास नाइन्थ में एक सेपरेट चैप्टर के ऊपर पे किया था। इस, इसमें क्लास नाइन्थ में एक चैप्टर था बेटा एरिया करके, उसमें ये फॉर्मूला था हिरोन्स वाला, जिसके आपने बहुत ही डिटेल्स में फॉर्मूले को अप्लाई करा होगा, ठीक है। अभी थोड़ा सा भूल गए होंगे, कोई बात नहीं है, हम लोग यहाँ पे अपने रिकॉल करा दिया हमने, देख सकते हैं आप, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं बेटा <clears throat> इसमें अब एक और जो इम्पोर्टेंट फॉर्मूला इधर निकलता है वो है आपका ये आइसोस्केलस वाला। तो आइसोस सॉरी इस इक्विलेटरल बेटा, इक्विलेटरल का एरिया कैसे निकालते हैं, इसका फॉर्मूला होता है root three by four A square होता है बेटा, ठीक है। क्या होता है, root three by four A square. और इसका पेरीमीटर कैसे निकालते हैं, तो हाइट, हाइट पेरीमीटर सबका सेम होता है बेटा, ठीक है। हाइट होता है root three by two A. तो ये थे बेटा फॉर्मूला टोटल ट्रायंगल के, जो भी स्पेसिफिक नॉन स्पेसिफिक सारे फॉर्मूले पे हम लोग डिस्कशन किए हैं। अब आपके पास सामने सवाल हो सकता है बेटा कि आइसोस्केलस का सर क्यों नहीं है, तो बेटा हर कितने का फॉर्मूला याद रखोगे, ठीक है। कुछ का आप क्या कर सकते हो, थोड़ा सा ब्रेन का प्रयोग कर सकते हो, यहाँ से एक सेंटर से लाइन ड्रॉप कर सकते हो यहाँ पे, और यहाँ पे एक और जिसको कहते हैं पाइथागोरस थ्योरम बेटा, ठीक है। पाइथागोरस जो कि इंपॉर्टेंट थ्योरम है, वो है कि जब भी कोई एक राइट एंगल ट्रायंगल होता है ना बेटा, राइट एंगल ट्रायंगल, ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि अगर ये बेस है, ये परपेंडिकुलर, ये हाइपोटेनस है, तो ये होता है बेस का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का square is equal to hypotenuse का स्क्वायर, इससे हम कोई भी साइड निकाल सकते हैं। तो ये भी फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है बेटा, इसका, इसको, इसको हाइट एंड हाइट एंड कह रहा है बेटा, मैं कह रहा कि इसमें ट्रायंगल के 90 डिग्री वाले केस में भी इसका उपयोग बहुत अच्छा खासा होता है। और वैसे देखा जाए तो पूरे मैथमेटिक्स में चाहे आप किसी भी क्लासेस में हो, ट्रायंगल जब भी आता है तो पाइथागोरस के बिना ट्रायंगल लगना बहुत ही दिक्कत वाली बात है बेटा, ठीक है। आप लगाने में असक्षम हो जाएंगे कि कैसे हम साइड निकालें, अगर दो साइड दे तो तीसरी साइड कैसे पता करें, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं बेटा हम लोग। तो जब आगे बढ़े हम लोग तो ये सब बेटा ये हो गया आपका ट्रायंगल का पार्ट पूरा कंप्लीट। अब इसमें क्या है बेटा, सिंपल फॉर्मूला एप्लीकेशन में जान लेते हैं हम लोग कि यहाँ पे ए क्या है बेटा, यहाँ पे ए है साइड, मतलब कि इक्विलेटरल ट्रायंगल का हर एक साइड क्या होता है, सेम होता है ना, इसलिए सिंपल हम लोग यहाँ पे ए का उपयोग करते हैं। तो ये हो जाएगा root three by four A square, और यहाँ पे ए का मतलब भी साइड है बेटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे A is equal to one by two base into height, base का मतलब बेटा जो नीचे होता है, जो नीचे जैसे मान लो ये राइट एंगल ट्रायंगल है तो इसमें नीचे ये है तो इसको कहेंगे बेस, इसको कहेंगे बेटा हाइट, ठीक है, इसको कहेंगे बेस, इसको कहेंगे हम लोग हाइट, यही कर सकते हैं बेटा। तो इसका फॉर्मूला लगा सकते हैं A is equal to one by two into base into height, जहाँ पे नब्बे बनेगा ना वहाँ पर ये फॉर्मूला आप लगा सकते हैं। अब मान के चलो बेटा राइट एंगल नहीं बन रहा है, यानी कि हाइट नहीं निकल पा रहा है आपको उसमें, आप तीन साइड दे दिया है, अब आपको एरिया पूछ रहा है, तीन साइड दे दिया बेटा, ठीक है, ए बी सी तीनों साइड दे दिया। मान के चलो यही ट्रायंगल है, यही ट्रायंगल है बेटा एक ये वाला, ठीक है, और यहाँ पे ए बी सी तीनों साइड दे दिया इसका। तो तीनों साइड की मदद से कैसे एरिया निकालेंगे वो हमारे सामने ये है हीरोन्स फार्मूला बेटा, ठीक है। और आप हीरोन्स फार्मूला के डिटेल्स में जानने के लिए आप थोड़ा सा सब रखेंगे, क्योंकि हम लोग उसको भी जरूर बहुत जल्द लाने की कोशिश कर रहे हैं बेटा, ठीक है। आ जाएगा तो आप उसको प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, हीरोन्स फार्मूला क्लास नाइन्थ। चलिए तो ऐसे करके बेटा ये ट्रायंगल वाला पार्ट हो गया आपका समाप्त। अब हम लोग बात करेंगे बेटा आपके स्क्वायर वाले पार्ट की। तो स्क्वायर क्या है, तो स्क्वायर बहुत सिंपल है बेटा, ठीक है। स्क्वायर का शेप कैसा होता है, तो स्क्वायर का शेप ऐसा होता है जिसमें चारों साइड क्या होती है, इक्वल होती है। चारों साइड इक्वल होती है बेटा तो सबके बीच में ना नब्बे नब्बे बनता है, सारे कोनों पे कितना बनता है, नाइन्टी नाइन्टी डिग्री का फॉर्मेशन होता है। और जब सारी साइड सेम होंगी बेटा तो उसके हर एक साइड का लेंथ कितना होगा, ए ए, ऐसा लेट कर लो। तो इसका पेरीमीटर कितना होगा बेटा, तो पेरीमीटर होगा कि चारों तरफ ए ए है ना, तो क्या हो जाएगा बेटा, ये फोर ए हो जाएगा, ठीक है। और इसका एरिया कितना हो जाएगा, इसका एरिया होता है बेटा ए इंटू ए, यानी साइड का स्क्वायर, तो ये हो जाता है बेटा ए स्क्वायर, ठीक है। तो ये दो बातें हैं बेटा, ये है पेरीमीटर आपका फोर इंटू साइड, और ये है एरिया साइड इंटू साइड का, मतलब साइड इंटू साइड का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका एरिया स्क्वायर के बेटा कुछ दो फॉर्मूले। और भी फॉर्मूले हम यहाँ पे निकाल सकते हैं। अगर हमको डायगोनल पता करना हो तो बेटा, यहाँ पे डायगोनल पता करना हो तो कि हमारा डायगोनल क्या है, डायगोनल पता है ना बेटा। डायगोनल क्या होता है कि जब हम किसी आ, किसी फोर साइडेड फिगर के अंदर अपोजिट वर्टिसेस को आपस में कनेक्ट कर देते हैं तो उसी को हम लोग डायगोनल कहते हैं, ठीक है। तो डायगोनल निकालना हो तो क्या निकालेंगे हम लोग, क्या करेंगे, तो डायगोनल इज इक्वल टू ये हो जाएगा बेटा, हाँ ये हो जाएगा A square plus A square, तो ये हो जाएगा बेटा root under two A square. तो ये भी फॉर्मूला है हमारा डायगोनल निकालने के लिए, ठीक है। और कुछ बनता है इसमें तो यही काफ़ी बेटा, इतने काफ़ी, ठीक है। तो टोटल ये हमारे सामने यहाँ पे तीन फॉर्मूले उत्पन्न होके आए हैं, एक है पेरीमीटर का, एक है एरिया का और एक है उसके डायगोनल के निकलने का। तो टोटल ये था बेटा स्क्वायर के फॉर्मूले। अब स्क्वायर में क्या है कि कोई आपके सामने, आपके पास स्क्वायर पीस ऑफ लैंड है, ठीक है, और उस लैंड की जो एक लेंथ है वो मान लो फोर, फोर, फोर मीटर है, ठीक है, उसका साइड है जो फोर मीटर है, वो तो हर साइड फोर मीटर ही होगी। तो एरिया कैसे निकालेंगे, तो फोर इंटू फोर यानी सिक्सटीन मीटर स्क्वायर आपका वो एरिया है। और पेरीमीटर कितना होगा, तो फोर फोर या सिक्सटीन, सिक्सटीन मीटर उसकी पेरीमीटर होगी बेटा, ठीक है। चारों साइड का सम कर देंगे, four into four plus four plus four plus four, ठीक है। और डायगोनल कैसे निकालेंगे, तो सिंपल यहाँ पे फोर फोर या sixteen, sixteen thirty two, D equal to root thirty two, simple, ठीक है। तो ये जो स्क्वायर वाला चीज़ है बेटा वो बहुत बचपन से पढ़ते आ रहे होंगे आप लोग। हमें लगा कि class fourth, third, fourth, fifth से आप लोग ये चीज़ पढ़ते हुए आ रहे हैं बेटा, तो बहुत ही स्पेसिफिक चीज़ नहीं है, कॉमन है, आपके दिमाग में चल जाएगी, बहुत कोई दिक्कत नहीं बेटा, ठीक है। अब एक और चीज़ अगर मैं दिमाग में बेटा मैं तो बता दूं आपको कि पेरीमीटर को हमेशा जब हम नापते हैं ना उसको मीटर में, मीटर में कह रहे हैं बेटा कि इसके सिंगल यूनिट में नापते हैं, ठीक है, यूनिट में नापते हैं हमेशा, यूनिट लिखना जरूरी है बहुत। और यूनिट हमेशा सिंगल होता है, या तो मीटर होगा या तो सेंटीमीटर होगा या तो किलोमीटर होगा, जो भी होगा सिंगल होगा, ठीक है, ठीक। और एरिया बेटा हमेशा स्क्वायर यूनिट होता है उसका, इसका यूनिट क्या होता है बेटा, हमेशा स्क्वायर के फॉर्म में होता है, यानी कि जैसे मीटर का स्क्वायर, सेंटीमीटर का स्क्वायर, किलोमीटर का स्क्वायर, तो हमेशा आपको स्क्वायर में दिखेगा, ठीक है। और आगे जब वॉल्यूम की बात करूंगा तो वहाँ पे भी कुछ होता है, जब वॉल्यूम होता है ना बेटा उसके अंदर क्यूब यूनिट होती है, क्यूब में यानी कि आ, मीटर क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब, ये सब चीज़ें होती हैं। तो एक बात याद रखें बेटा, सिंगल सिंगल यूनिट सिंगल होगा, मतलब एक पार्ट होगा, खाली लेंथ या ब्रेथ या केवल हाइट होगी, तो वहाँ पे लेंथ एक यूनिट में लिखी जाएगी, एरिया होगा तो यूनिट का स्क्वायर किया जाएगा, और क्यूब होगा तो यूनिट का क्यूब किया जाएगा बेटा। यही जो कॉन्सेप्ट है यूनिट लिखने का है। और यूनिट लिखना बहुत ज़रूरी है, नहीं लिखेंगे तो कैसे पता चलेगा। तो मान चलो आपको एरिया निकाल के दे दिया कि एरिया आ गया सोलह, अब आपने नहीं लिखा आगे कुछ, तो कैसे पता चलेगा एरिया है कि पेरीमीटर, कैसे पता चलेगा, क्योंकि पेरीमीटर भी सोलह आ रहा है और एरिया भी सोलह आ रहा है, कैसे पता चलेगा बेटा। तो इसलिए ये गलतियाँ हो सकती हैं, इन गलतियों को हमेशा दूर करेंगे, यूनिट हमेशा लिखेंगे, चाहे फिजिक्स हो चाहे मैथ हो, कोई भी सब्जेक्ट बेटा यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए तो अभी क्या है बेटा, इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं आपका आ, ये बेटा रेक्टेंगल, ठीक है। अब रेक्टेंगल का क्या सीन है, तो रेक्टेंगल बेटा ये मान चलो ये रेक्टेंगल है तो इसके अपोजिट साइड इक्वल होते हैं, ठीक है। तो मान लो चलो बेटा ये एल है और ये बी है, तो ये एल होगा और ये बी होगा। तो सिंपल इसका पेरीमीटर क्या है बेटा, L plus L plus B plus B, common ले लो तो perimeter is equal to two bracket L plus B. तो ये था बेटा इसका पेरीमीटर, सिंपल पेरीमीटर, ठीक है। या इसमें भी चारों साइड का सम ही है, पेरीमीटर मतलब चारों साइड का सम। आप लोगों को नहीं समझ में आ रहा है फॉर्मूला तो सीधा सम करो तो कोई दिक्कत नहीं है। अब इसका एरिया कैसे निकालो बेटा, तो area is equal to length into breadth, यानी लेंथ और ब्रेथ को आपस में क्या कर देते हैं हम लोग, मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो क्या निकल जाता है, एरिया निकल जाता है। अब इसका बेटा हम निकाल सकते हैं हम लोग डायगोनल, निकाल दो इसका डायगोनल, तो डायगोनल की वैल्यू कितनी है बेटा, root under L square plus B square, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे गौर करो तो ये डायगोनल बन रहा है तो बेटा यहाँ पे नब्बे बन रहा है, तो यहाँ पे हम सिंपल पाइथागोरस थ्योरम देख रहे हो, ये अभी मैंने चर्चा की इसकी, पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे और ये हमको डायगोनल निकल के आ जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया बेटा हमारा रेक्टेंगल का पार्ट। अब हम लोग बात करेंगे आपके आ, ये है बेटा रेक्टेंगल के बाद अब बात करेंगे हम लोग parallelogram का, ठीक है। अब parallelogram कैसा होता है, तो parallelogram का सीन है, ठंडा हो गया अब, चलो देखेंगे parallelogram बेटा, parallelogram क्या है, ठीक है। अब ये मान चलो parallelogram है, तो parallelogram में भी अपोजिट साइड क्या होते हैं बेटा, इक्वल होते हैं, ठीक है। अपोजिट साइड क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, लेकिन हम इनको रेक्टेंगल इसलिए नहीं कर सकते ना क्योंकि उनके वर्टिसेस पे नब्बे डिग्री नहीं बनता बेटा। बस इतना ही अंतर है कि parallelogram is not a rectangle, parallelogram rectangle नहीं है। क्यों? क्योंकि रेक्टेंगल के केस में नब्बे डिग्री बनता है उनके वर्टिसेस पे, लेकिन parallelogram में नब्बे डिग्री नहीं बनता है, ठीक है। इसीलिए बेटा ये यहाँ पे प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे हम यहाँ पे parallelogram में क्या है कि मान चलो ये ए है, ये ए है, ये बी है, ये बी है, तो इसका पेरीमीटर होगा बेटा two bracket A plus B, simple perimeter, चारों साइड को सम कर देंगे बेटा, ठीक है। और अगर आपको ये निकालना हो, इसका एरिया निकालना हो, तो इसका एरिया निकल जाएगा बेटा, ये हो जाएगा parallelogram का area is equal to base into height, simple बेटा, ठीक है। ये बेस है, बेस कितना है ए, तो बेस कितना है बेटा, इसको बी कर दो, ठीक है, और इसको ए कर दो बेटा, ठीक है। हाँ, तो base into height, base into height बेटा, बेस इंटू हाइट हो गया। तो parallelogram का simple formula base into height. अगर हाइट नहीं दिया होगा तो फिर आपको एरिया निकालने में थोड़ा समस्या होगा, क्योंकि हाइट नहीं दिया होगा तो आपको एरिया दिया होगा, उसको आपको हाइट नहीं पूछ, पूछता होगा उसके अंदर, ठीक है। सिंपल यही क्वेश्चन पूछता है, या तो एरिया दे देगा तो बेस, बेस हाइट पूछ देगा, बेस पूछ देगा, हाइट निकालना रहेगा, या तो कुछ ना कुछ आपको तिड़म करके एक आध चीज़ निकालने को बोलेगा, ठीक है। हाँ, बहुत सिंपल है बेटा ये। और ये हो गया आपका, तो ये है आपके क्या कहते हैं बेटा, एरिया ऑफ parallelogram का फॉर्मूला और उसके पेरीमीटर, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं हम लोग बेटा एरिया parallelogram की बात बात करते हैं rhombus की। rhombus क्या है बेटा, अब देख लेते हैं rhombus में।
तो rhombus का सीन है बेटा ना कि जैसे स्क्वायर के चारों साइड बराबर होते हैं, rhombus के भी चारों साइड बराबर होते हैं, लेकिन ये दोनों इक्वल नहीं है क्योंकि सेम केस, क्योंकि इनके भी वर्टिसेस पे 90 डिग्री का फॉर्मेशन नहीं होता है, सिंप्लिसिटी, ठीक है बेटा। जब नहीं होता है तो इसका पेरीमीटर कैसे निकालोगे आप, ए ए ए ए है तो इसका पेरीमीटर होगा बेटा आपका फोर ए, और इसका एरिया कैसे निकालोगे बेटा rhombus का, तो एरिया इज इक्वल टू हो जाता है, देखो बेटा इसमें डायगोनल जाता है ना ऐसे डायगोनल ये और एक ये डायगोनल जाता है। अब बेटा डायगोनल पे 90 डिग्री बनता है, ये बात हमेशा दिमाग में रखना बेटा, rhombus के अंदर ना, अंदर जो डायगोनल जाता है ना वहाँ पे 90 डिग्री बनता है, और जब 90 डिग्री बनता है तो मान लो एक का डायगोनल बेटा ए है और सॉरी एक का डायगोनल बेटा एल है और दूसरे का क्या है बी है, तो इसका फॉर्मूला हो जाता है बेटा प्रोडक्ट ऑफ डायगोनल, वो एल इंटू बी। तो यही है फॉर्मूला बेटा, ठीक है। तो आप कह सकते हो ये फॉर्मूला कि एरिया ऑफ को निकालना हो, <clears throat> एरिया ऑफ अगर rhombus आपको मेज़र करना हो बेटा कि rhombus का एरिया क्या होता है, तो वहाँ पे आप निकाल सकते हो one by two into size होता है बेटा, हाँ साइज में भी होता है बेटा साथ में, ठीक है ना, ये भी है one by two into product of its diagonal बेटा, यही फॉर्मूला होता है, ठीक है, वन बाई टू भी साथ में। तो अगर यहाँ पे आप एल और बी की जगह पे मैंने रख दिया बेटा, रेक्टेंगल की यादें आ गई हमको, ठीक है, डी वन और डी टू, ठीक है। तो दो डायगोनल दिया हुआ है, तो अगर आपको एरिया ऑफ rhombus निकालना है तो वहाँ पे आपको करना पड़ेगा one by two into product of its diagonal, ठीक है, सिंपल, यहीं से आपको एरिया ऑफ rhombus फाइंड हो जाएगा बिना कोई इश्यू के बेटा, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया बेटा हमारा rhombus वाला केस। तो एक चीज़ तो है, जो स्क्वायर है वही rhombus है, पर उनके वर्टिसेस पर नब्बे डिग्री नहीं बनता है, और जो रेक्टेंगल है वही parallelogram है, पर उनके वर्टिसेस पर नब्बे डिग्री नहीं बनता है। तो ये चीज़ है जो इनको डिफरेंस क्रिएट करती है, बाकी सब चीज़ लगभग सेम ही होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम लोग आखिरी वाला, जिसका नाम है बेटा trapezium, ठीक है। trapezium देख लेते हैं बेटा। अब trapezium का केस क्या है, तो trapezium है कि trapezium जो शेप होता है बेटा कुछ इस तरह का होता है भाई, दो तरह का trapezium शेप होता है, दिमाग में रखना, एक ये शेप होता है और एक ये शेप होता है, एक ये शेप होता है बेटा, ठीक है। अब दो तरीके से हम लोग देख सकते हैं। ये तो बचपन में, बचपन में दोनों घर बनाते थे अगर याद करो बेटा, ठीक है। एक ऐसे आप झोपड़ी बनाते थे, याद है, और एक ऐसे झोपड़ी बनाते थे, याद है, मजा आ जाता था एकदम ना, हेतरे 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 आई में कलर करेंगे, मजा आ जाए एकदम, एकदम दिल खुश हो जाए में, ठीक है बेटा। उसके बाद यहाँ से हम लोग गेट निकालते थे और यहाँ से भी गेट निकालते थे बेटा, ठीक है। और यहाँ से एक चिमनी निकाल देते थे, भगर भगर धुआं फेंकता था उसमें से, दोनों में से। तो ये चीज़ें अगर याद है तो कोई बात नहीं, इनको नहीं जानना था बेटा, ठीक है। हमको बस इनके ऊपर से, इनके झोपड़ी से मतलब, इनके झोपड़ी के छत से मतलब है, क्योंकि उनका छत का जो शेप है ना बेटा वो कैसा है, वो है आपका कैसा शेप में है, वो है आपका trapezium के शेप में, ठीक है। और इसी को हम लोग को स्टडी करना है कि trapezium होता क्या है। तो मान चलो बेटा कि ये trapezium है, तो trapezium दो तरह का होता है, एक होता है आइसोस्केलस trapezium और एक होता है नॉर्मल trapezium.
आइसोस्केलस trapezium क्वालिटी होती है बेटा कि उनके जो नॉन पैरेलल साइड है, यानी कि देखो तो यहाँ पे ये वाला जो साइड है वो क्या है, इसके पैरेलल है, हाँ या ना, है पैरेलल। ये वाला जो साइड है बेटा उसके नॉन पैरेलल साइड है, तो जब नॉन पैरेलल साइड इक्वल हो जाते हैं ना तो इसको बोलते हैं लोग आइसोस्केलस trapezium. क्या बोलते हैं बेटा, आइसोस्केलस trapezium. और ये है बेटा नॉर्मल trapezium, जो नॉर्मल trapezium जिनके साइड इक्वल नहीं होते हैं वो वाले trapezium आपके सामने यहाँ पे मेंशन है। चाहे आप चाहो तो इसका भी प्रयोग आप कर सकते हो, सबसे बेस्ट ये वाले trapezium भी अच्छे होते हैं बेटा, ठीक है, देखने में मजा आ जाता है इस वाले trapezium के बारे में भी। ओके चलिए, तो ये हो गया मान चलो ए, ये हो गया बी, ठीक है बेटा, यहाँ से निकल गई हाइट, और ये भी हाइट, ये है ए, ये है बी, पर दोनों का जो फॉर्मूले होते हैं ना बेटा वो सेम होते हैं, बस फिगर का शेप अलग अलग हो सकता है पर फॉर्मुलेशन क्या होंगे, सेम ही होंगे फॉर्मुलेशन। चलिए तो बात करें हम लोग आगे, तो आगे जब चर्चा करते हैं बेटा तो इसका फॉर्मूला बनता है, पेरीमीटर सबसे पहले निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ए बी हो गया और यहाँ पे बेटा एल और यहाँ पे एम लिख देते हैं। तो इसका पेरीमीटर कितना होगा बेटा, तो पेरीमीटर होगा A plus B plus L plus M, नहीं नहीं सेम होगा ना, ए एम होगा बेटा यहाँ पे, ठीक है। तो ये A plus B plus two M यहाँ पे हो जाएगा पेरीमीटर, और यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा इस वाले केस में, तो perimeter equal to A plus B plus C plus H. तो यही देखिए सब आइसोस्केलस trapezium बनेगा तो सेम साइड हो जाएंगी नॉन पैरेलल वाली, तो आपस में जुड़ जाएंगी और वो सेम नहीं होगी। अब एरिया क्या होता है बेटा, एरिया निकालने का फॉर्मूला है वन बाई टू ब्रैकेट, उसके पैरेलल साइड को जोड़ देते हैं और हाइट क्या कर देते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं, चाहे केस कोई भी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता कि वो आइसोस्केलस trapezium है कि नॉर्मल trapezium है, ठीक है। अ, कोई भी trapezium हो आप देख सकते हो जो एरिया होगा वो one by two bracket A plus B into H का ही कॉन्सेप्ट लगेगा यहाँ पे। और यहाँ पे ए और बी क्या बेटा, अ, जो पैरेलल साइड है, मतलब कि जो आप पैरेलल साइड है, जो साइड ए वाली साइड बी का लगे पैरेलल है तो वो है ए प्लस बी, और जो हाइट है आपका वो एच है। तो ये था बेटा हमका हमारा का फॉर्मुलेशन जितना भी था आपके सामने सब पेश कर दिया आपके क्लास वाली, ठीक है। Perimeter and area of plane figure बेटा यहीं पे हो जाते हैं समाप्त। अब आपको बेटा इससे इस पॉइंट से रिलेटेड अगर कोई भी डाउट हो आपको तो आप हमें Comment बॉक्स और WhatsApp चैट में कमेंट कर सकते हैं, हम लोग वहाँ पे हमारी टीम आपके साथ हमेशा बेटा बनी रहेगी, ठीक है। मिलेंगे बेटा अब नेक्स्ट एपिसोड्स में जिसका नाम है area of circle sector and segment. चलते हैं बेटा, जय हिंद।